ओम शांति, आप सबको स्वागत है इस वरदान में, जहाँ पे परमपिता परमात्मा 16 मई के वरदान में हमें संगम युग के महत्व के बारे में बताते हैं। देखा जाए तो अगर हम देखें इंग्लिश कैलेंडर में हर चार साल के बाद में एक एक्स्ट्रा दिन आता है फेब्रवरी के मंथ में, और हमें वो एक्स्ट्रा टाइम मिलता है। हम बोलते हैं चलो एक दिन और बढ़ गया। बिजनेस वालों के लिए बहुत अच्छा है, नौकरी करने वालों के लिए शायद से अच्छा ना हो, लेकिन परमपिता परमात्मा कहते हैं जैसे कि चार साल बाद में एक दिन एक्स्ट्रा आता है, वैसे ही चार युगों के बाद में सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग के बाद में सौ वर्ष का एक्स्ट्रा समय मिलता है हमें। वो एक्स्ट्रा समय जो होता है वो हर कल्प के बाद में आता है। कल्प मतलब चारों युग जैसे ही क्रॉस हुए, समय क्रॉस हुआ, वैसे हमें एक्स्ट्रा टाइम मिला। वो एक्स्ट्रा टाइम होता है कि हम एक पहले तो मनुष्य बने, मनुष्य जैसे हम बने, सूरत हमारी मनुष्य की जैसी बन गई है, लेकिन हमारी जो सीरत है, मतलब कि हमारा जो बिहेवियर है, कैरेक्टर है, परमात्मा कहते हैं वो अभी भी जानवरों जैसा है। कहने का अर्थ कि हमारी जो सोच है वो जानवर से भी बदतर हो चुकी है। तो इस समय परमपिता परमात्मा हम आत्माएँ जो कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार में फंसी हुई हैं और जानवर से भी बदतर हो गई हैं, इस कारण से हमें ये एक्स्ट्रा सौ वर्ष दिए जाते हैं और उसमें से 86 इयर्स ऑलरेडी निकल चुके हैं। तो मुश्किल से चौदह साल और हैं हमें अपने आप को संपूर्ण पवित्र बना करके मुक्ति में जाने के लिए। तो ये संगम युग ऐसा समय है जहाँ पे परमपिता परमात्मा का हमारे साथ में संगम होता है, मिलन होता है। हम जो बिछड़ी हुई आत्मा है, कई हजार सालों से धरती पर उतरी हुई आत्मा है, हम जब भूल जाती है अपने आप को और धरती पर आकर के हम अपने आप को शरीर समझना शुरू करती हैं और पाप करना शुरू कर देती हैं, तब परमात्मा कहते हैं मुझे आकर के तुम्हें सही दिशा, सही रास्ता दिखाना पड़ता है, क्योंकि मैं तुम्हारा पिता हूँ, तुम्हारा रचयिता हूँ, तुम्हारा क्रिएटर हूँ, मैं कभी पाप करता नहीं हूँ, तो तुम मेरे बच्चे पाप कैसे कर सकते हो। हम जब भूल जाते हैं कि हम परमात्मा के बच्चे, तब हमसे पाप होना शुरू होता है। तो जहाँ पर बाप है, मतलब परमात्मा है, वहाँ पाप नहीं है, और जहाँ पर बाप नहीं है या बाप को भूल गए तो बच्चे पाप करना शुरू कर देते हैं। तो देखा आज परमात्मा कहते हैं क्या इस वरदान में, बाबा कहते हैं संगम युग के महत्व को जान, श्रेष्ठ प्रालब्ध बनाने वाले तीव्र पुरुषार्थी भवा। ये संगम युग का समय है, बहुत ही लिमिटेड टाइम है। वैसे भक्ति में भी कहा जाता है कि मनुष्य जीवन एक दुर्लभ जीवन है, बहुत ही मुश्किल से मिलता है। परमात्मा कहते हैं मनुष्य जैसे बनने वाला ये जीवन है। पहले तो अभी तो आप बच्चे जानवर जैसे बने हुए हो, अहंकार में रहते हो, क्रोध में रहते हो, ईर्ष्या में रहते हो, घृणा में रहते हो, नफरत करते हो, औरों की चीज़ें छीन लेते हो। तो परमात्मा कहते हैं औरों का सुख चैन छीनने वाले भी जानवर होते हैं। इसी तरीके से हम आत्माएँ अब पतित से पावन बनने के लिए, अब पवित्र से पवित्र बनने के लिए परमात्मा हमें एक्स्ट्रा टाइम दे रहे हैं। ये संगम युग का समय जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। तो संगम युग छोटा सा युग है, सिर्फ सौ वर्ष का, बाकी सारे युग हजारों वर्ष के होते हैं। इस युग में ही बाप के साथ का अनुभव होता है। संगम का समय और यह जीवन दोनों ही हीरे तुल्य हैं। संगम का जो ये समय है और ये जो जीवन है कि परमात्मा हमें संगम पर जीना कैसा है, अपने संस्कारों को, अपने हैबिट्स को कैसे चेंज करना है ताकि हम तैयार हो जाएँ पहले तो परम धाम पहुँचने के लिए और फिर वहाँ से उतर करके सतयुग में पहुँचने के लिए। तो ये एक अमूल्य जीवन है, हीरे तुल्य है। तो इतना महत्व जानते हुए एक सेकंड भी साथ को नहीं छोड़ना, परमात्मा को जो हमें साथ मिला, परमात्मा इस संगम युग पर आकर के हम आत्माओं को, हम बच्चों को अपना परिचय, सत्य परिचय देते हैं कि मैं हूँ कौन, दिखता कैसे हूँ, रहता कहाँ हूँ, करता क्या हूँ और तुम मुझसे शक्ति कैसे ले सकते हो और तुम मुझसे सतयुग मतलब स्वर्ग में जाने के लायक कैसे बन सकते हो और मुक्ति में जाने के लायक कैसे बन सकते हो, और इन दोनों में से जो भी चाहो तुम ले लो मुझसे। तो परमात्मा कहते हैं कि एक सेकंड भी ना छोड़ना साथ मेरा इस संगम युग पर, ये सौ वर्ष बहुत ज़रूरी है। सेकंड गया तो सेकंड नहीं, लेकिन बहुत कुछ गया। हर सेकंड अगर हमने अपने आप को शक्ति, ज्ञान, गुणों से नहीं भरा तो बहुत समय हमारा वेस्ट हो गया है। सारे कल्प की श्रेष्ठ प्रारब्ध जमा करने का यह युग है। सौ वर्ष है, लिमिटेड टाइम है, यानी कि आपको एक्स्ट्रा कोई ग्रेस टाइम मिल जाएगा, नहीं मिलेगा। यही युग है, यही समय है कलयुग के अंत में। अगर इस युग के महत्व को भी याद रखो तो तीव्र पुरुषार्थ द्वारा राज्य अधिकार प्राप्त कर लेंगे। अगर याद रहे कि समय बहुत कम है, कलयुग का समय खत्म होने वाला है, ये संगम युग चल रहा है जो कि कलयुग और सतयुग के बीच का समय है। आपका आयरन एज और गोल्डन एज के बीच का समय, आयरन एज अब गोल्डन एज में परिवर्तन होने वाली है। इतना भी अगर याद रखें हम तो हमें ये चिंता रहेगी कि धन कमाना तो होता रहेगा, लेकिन परमात्मा की नज़र में आ जाए, परमात्मा के गुण हमारे अंदर आ जाए, शक्तियाँ आ जाए और हमारे पाप भस्म हो जाए। सिर्फ ये सौ साल मिले हैं हमें पाप भस्म करने के लिए, उसमें से भी आपकी उम्र कितनी रहेगी, आप कितने समय तक अपने शरीर में रहेंगे, कोई गारंटी नहीं है। तो ये एक अमूल्य जीवन है, अमूल्य समय है, इसको हमें बिताना बहुत फटाफट सही तरीके से है, वो भी परमात्मा की दी हुई श्रीमत अनुसार। अब वो श्रीमत क्या है, ये समय कैसे इतना कम है, हम कैसे कह पा रहे हैं, इसको समझने के लिए जो रेवलेशंस परमात्मा ने करी हैं वो आप ब्रह्मा कुमारी इसमें आकर के सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, लॉजिकली, स्पिरिचुअली, साइंटिफिकली। इसी के साथ ओम शांति।